जून 2024 में ग्रहों की मूमेंट बड़ी रोचक होने वाली है यहाँ पे मिथुन राशी हाइपर एक्टिव रहने वाली है और विशेश तोर पे सूरे जो हैं यह आदा महीना रहेंगे व्रश राशी में और फिर आदा महीना रहेंगे मिथुन राशी में तो यह सभी राशीयों के लिए अपने अपने तरीके से यह महीना बड़ा ही जादा इंटरस्टिंग बड़ा हैपनिंग होने वाला है कैसा रहेगा यह महीना आपकी विशेश राशी के लिए यह जो राशी भल है यह आपकी चंदर राशी के अनुसार है सूरे राशी यानि संसाइन जिसको आप बोलते हो उसके अनुसार नहीं है आपके लगने के अनुसार बिलकुल नहीं है और या आपकी नाम राशी के अनुसार भी नहीं है तो केवल और केवल इस राशी फल को अपनी चंदर राशी के अनुसार ही देखिएगा नमस्ते मेरा नम है योगेश शर्मा स्वागत है आपका हैपी लाइफ विद योगेश शर्मा में तो चलिए शुरू करते हैं जून दोहजार चॉबिस का आपकी राशी के नुसार राशी फल मेश यानि एरिस ये महीने की शुरूआत बड़ी धानसो बहुत बड़ी होने वाली है क्यों क्योंकि आपके राशी लौड मंगल जो हैं ये आपके अपनी राशी से पूरा महीना निकलेंगे मंगल उर्जा के ग्रह मंगल हैं एनरजी के प्लैनेट पिछले कुछ महीने से जो एनरजी की कमी से आप जूज रहे थे ना अंदर से कुछ नया करने के कुछ अच्छा करने की किक नहीं आ रही थी वो इस महीने में पूरी होती हुई दिख जाएगी मेश राशी वाले वो लोग विशेश करके जो कुछ नया शुरू करना चाहते थे लेकिन उनको साधन नहीं मिल रहे थे उनको अंदर से वो आवाज ही नहीं आ रही थी इस महीने में वो चीज़े जो है आपको दिखाई देनी शुरू हो जाएंगी अब वरश राशी जो है आपकी धन कमाने की राशी है धन जोड़ने की राशी है और यहाँ पे सूरे गोचर कर रहे हैं यह महीने के हाफ तक सूरे यहीं पे गोचर करेंगे तो पहले 15 दिन आपको एक तो सरकार की तरफ से कुछ ना कुछ फेवर मिल सकती हैं जो मेश राश लाने के लिए या धन को पुराना धन जो है वापिस लाने के लिए अटका धन लाने के लिए भी महीने के पहले 15 दिन जो है आपके लिए बहुत ही सुगम रहने वाले हैं उसमें भी करीबन 4 जून से लेके 14 जून के बीच का जो समय है आपके लिए रुके धन की प्राप्त ये मिथुन राशी में आ जाएंगे आपके efforts की राशी आपकी courage की राशी risk लेने की शमता की राशी एवन वो राशी जो आपके लिए public domain में आपकी image को decide करती है कितने contacts आप कमाएंगे उसको decide करती है तो ये जो scene रहेगा आपके लिए कैसा रहेगा कि आपको कुछ ऐसे नए ल relations या कोई skills को enhance करने के relations जो है आपके बड़े काम आने जा रहे हैं overall महीने का second half है ये धन के लिहाज से stagnant रहेगा लेकिन कुछ नए संबंद बनाने में कुछ नई चीजें शुरू करने में ये महीना जो है even पहला half या second half आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है health की आपके छटे घर से केतु का गोचर चल रहा है और इसके बुरे प्रभाव से बचने के लिए इस महीने में आपको कोई बहुत विशेश सहायता मिल नहीं रही है इसलिए मौसम के बदलाव से अपनी खूब रक्षा करिएगा बिना बात के expose मत होईएगा effort उतना ही करिए जि चीज़ें रुक्सी जाती है इसलिए इन चीज़ों के आपको केर करनी है आपके लिए सारा महीना अच्छा भीते उसके लिए आपको क्या करना है एक तो गाय का घी लेके किसी भी quantity में आपको महीने की शुरुवात के पहले दो-तिन दिन में ही किसी भी शिव मंदिर में अर स्वास्ते को आपके कंट्रोल में रखेगा और सबसे बढ़िया बात क्या है कि संबंधों को भी आपकी फिवर में रखेगा वरश यानि टॉरस इस महीने में वरश राशी एक मात्र हैसी राशी है जिसके दोनों हाथों में लड़ू है किस तरह से देखिए पहले 15 दिन ही रेसिपी होती है सफलता की हां ये जो चीज़े आएंगी जो मौके आएंगे जो ऑपर्चुनिटेज आएंगी इनको इनकैश करना तो इंसान के अपने हाथ में रहता है ना मौके आएंगे इनके लिए जो इनको लपक लेगा वही विजेता कहलाएगा इस समय पे यानि म मौकरी में भी है ना तो काम करने के नए तरीके इजाद करना अपने अंडर काम करने वालों से इस समय पे आप बहुत अच्छा काम ले पाएंगे और आपको अपने वर्क प्लेस पे भी चारो तरफ से सपोर्ट बनी रहेगी वरश राशी वाले जो स्टूडेंट्स है ना उनके लिए इस समय में कमपिटीशन में बहुत अच्छा परफॉर्म करने का समय है वरश राशी वाली जो ग्रहनिया है उनके लिए भी अभी घर के अंदर एक उत्सफ का खुशी का एक मंगल मैसा महल बना रहेगा अब जब जून के सेकंड हाफ में ये जो तीन प्लैनेट हैं ये मितुन में जाएंगे तो चीजें और बढ़िया होंगी किस तरह से बढ़िया होंगी कि जो एफट पहले 15 दिन में किया थे ना अब वो धन देना शुरू करेंगे सबसे बढ़िया बात पुरश्वालों के लिए रहेगी कि अगर कहीं आपका कोई पैसा फसा हुआ हाना अब मांगने पर कोशिश करने पर अप्लाई करने पर आपको आपका पैसा वापस आता हुआ दिखाई देगा हाला कि इस समय में एक थोड़ी सी टीमेरिट आएगी कि बिना बातके आपका मन परिशान रहेगा मन गुसे गुसे में रहेगा चिड़चिड़ा सा रहेगी आपके धन कमाने या आपकी जो अर्निंग कपैस्टी है ना उसको लेके हाँ हलाकि हेल्थ में इस समय पे आपको अपनी डाइजेशन सिस्टम की थोड़ी ज्यादा केर करनी है इस समय पे आपका जो पाचन तंत्र है थोड़ा सा आपको धोका दे सकता है और इस समय प ंहए दुर्गटण गटी वहला काम हो सकता है यानि के इस परपैस के लिए यात्रा करण 나쁨 जाएंगे में दूसरे लाल चंदन का तिलक पूरा महिना अपने माथे पे लगाईए रोज सवेरे आप करीबन 5-10 मिनंट के लिए बिना गिने हुए गायतरी महामंतर का जब sitting में, मंदिर में आसन लगा के जुरूर करिए ये जो उपाई हैं ये आपके लिए चमतकार हैं ये उपाई जो हैं आपको एनरजी से भरेंगे युनिवर्स की जितनी भी आसपास के अची उर्जाए हैं ये आपसे connect करने की कोशिश कर रहेंगे ये उपाई उनको आपसे connect भी करवाएंगे जिससे सारा महीना आपके लिए रहेगा बहुत ही अच्छा मिथुन यानि जैमिनाई भई ये महीना आपके लिए बड़ा जबरदस महीना रहने वाला है साल के बारा महीनों में जो मुख्य बिंदू है ना उनमें से ये महीना एक है किस तरह से अभी आपको बताता हूँ लेकिन उससे पहले ये समझ लीजे कि इस महीने में ग्रहों की moment आपके किस तरह से है ये आपके लिए खर्चों का घर है ये आपके लिए income का घर है और ये आपका खुद की राशी है आपकी राशी चंदर राशी मतलब आपका thought process और इसी महीने का जो second half है न उसमें बुद्ध, सूर्य़, और शुक्र महीने का जो पहला हाफ है ना यानि एक से लिके करीबन 14-15 जून तक ये कैसा रहने वाला है? इसमें आपके जो सूरज है ये खर्चों के गर से चल रहे हैं, ये 4 प्लैनेट आपने देखा जैसे खर्चों के गर से चल रहे हैं, लेकिन महीने की शुरुआत में जो मंगल अपने ही घर में आगए ना आपके income में ये आपकी income को भी बढ़ाएंगे और आपके जो पैसे की आमद है ना आपकी life में उसको एक kick start देंगे आपको एकदम से लगेगा कि आप पैसे में जूल रहे हो एकदम से जो पिछले आपके efforts से ना वो अब आपको results देना शुरू कर देंगे ये समय students के लिए बड़ा विशेश रहेगा वो students जो focus की कमी से जूज रहे थे वो students जो competitions में कुछ अच्छा तो करना चाह रहे थे लेकिन competitions का महौल आते ही उनके हाथ पर ठंडे होने शुरू हो जाते थे उनके लिए ये जो पहले 15 दिन है न जून के बड़े जबरदस रहने वाले हैं वो कम पढ़ाई में ज्यादा चीज़े सीखने की तरफ भी अग्रसर होंगे यहाँ पर उन लोगों के लिए जो यात्री हैं या कोई लंबी यात्रा करना चाहते हैं फैंबली वकेशन पर जाना चाहते हैं बिजनस रेवल पर जाना चाहते हैं उनके लिए भी ये समय जो है highly favorable समय बनेगा लेकिन उसमें आपको यात्रा में ज्यादा adventures में नहीं जाना है हर चीज़ को पहले जांच पर रखके जाना है ये पहले 15 दिन में एक risk factor है कि किसी भी कागस को बिना पढ़े हुए sign मत करियेगा क्योंकि बिल्कुल विश्वास में आके किसी चीज़ को हा करना, किसी की guarantee देना और किसी भी काम में over risk लेना पहले 15 दिन में आपके लिए जादा favorable नहीं है तो आपको पहले 15 दिन में बिल्कुल सतर्क होके चलना है लेकिन लगातार चलते रहना है और फिर आएगा महीने का second half महीने में second half में जब ये तीन मुख्य planet आपकी राशी से गोचर करेंगे न तो एक तरफ से आपको वो चीज़े हैं मिलनी शुरू हो जाएंगी जिनकी आपको पिछले काफी दिनों से इच्छा थी दूसरा आपकी creativity इस level तक पहुंचेगी कि कुछ नया इजाद करना, कुछ नया कर लेना, कुछ out of the box सोच लेना ये भी अब आपके लिए possible होता चला जाएगा, even कुछ बहुत कहन थिंकिंग, कुछ नई learning जो है न ये बहुत ज़्याद आपकी सहायता करने वाली है, और इस समय में आपको एक side effect आएगा, कुछ आपकी ego इस तरह से बढ़ सकती है कि बाकी लोगों को आपके आसपास के लोगों को उससे ठेस पहुंच सकती है, इसलिए यता संबब अपने संबंदों को अच्छा बनाए रखिएगा यहाँ पर एक अपने मुखे चीज देखनी है कि राहू और केतू, यह जो चोथे दस्वें घर के access में आपके बैठे हुए है न, यह क्या करेंगे एक दम से आपका moody behavior करेंगे और उसकी वज़ा से आप अपने चलते चलते काम में कोई change लेके आना चाहोगे, जो आपकी favor में नहीं रहेगा निरंतर कोई न कोई अनाज, रात को भिगो के सुभा पक्षियों को डालना शुरू कर दीजिए, यह दालें भी हो सकती है, यह कोई गिहूं भी हो सकता है, किसी भी तरह का कोई अनाज, इवन जौं भी हो सकते हैं, जितना पक्षियों को डालते रहेंगे न, यह महीना उतन का विशेश उपाय है और एक चोटी सी चीज और एड कर रहा हूं उपाय के तौर पे इस महीने में आपके लिए वो है कि आपको पूरा महीना निरंतर एक हनुमान चली सा रोज पढ़ना है लेकिन ये ड्राइबिंग के दौरान नहाने के दौरान नहीं पढ़ना है आपने य आपकी राशी से शनी का अश्टम स्थान धहिया चल रहा है जो आपके लिए एक painful phase है ये painful किस तरह से है कई करक राशी वालों का कुछ भी नया कुछ भी अच्छा करने का दिल ही नहीं करेगा कई करक राशी वाले हैं जो अपने जीवन या surrounding के प्रती over complaintful हो जाएंगे और क इस समय में आपके लिए indicated है लेकिन यहाँ पर good news यह है कि महीने की शुरुआत में ही मंगल जो हैं यह आपके कर्म के घर से काम कारोबार के घर से निकल रहे हैं तो इस महीने में बहुत अच्छी चीज यह होने वाली है अपने दम पे अपने काम में आप कुछ ऐसी नई ची और चीज है यहाँ पर दिक्कत एकी चीज के आएगी दिक्कत आएगी केतु जो आपके थर्ड हूस से निकल रहे हैं यह केतु क्या करेंगे आपको डरा के रखेंगे कि अगर फेल हो गए तो अगर फलानी चीज हो गई तो तो यह अगर मगर जो है ना इसको side पे कि किसी की बातों में आके कोई भी नया काम नहीं करना है वो काम जिसकी skills आपके पास हैं जिसके सारे ins and out आपके पास हैं केवल उसी काम में हाथ हजमाईएगा महीने के मध्य में आके सूर्य शुक्र और गुरू आपके खर्चों के घर में आने वाले हैं इस समय में आप किसी luxury पे आपका खर्चा होने के योग भी बन रहे हैं इस समय में कुछ ऐसे योग बनेंगे कि आप कुछ नया course करने की तरफ जाएंगे कुछ नया सीखने की तरफ जाएंगे और ये जो सीखने वाला आपका decision रहेगा ये आने वाले लंबे समय तक आपकी सहायता करता रहे हैं दूसरा उपाय आपके लिए है कि इस महीने के सारे सोम बार आपको shivling पे yellow flowers पीले फूलों का हार चड़ा के आना है और तीसरे इस महीने के अमावस जो आप आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कब हैं अमावस वाले दिन किसी भी blind school में जाके नेतरहिन लोगों के लिए की हुई गाड़ी को चलाने में भी आपकी बड़ी सहायता करेंगे सिंह यानि लियो वह यह जो महीना है आपके लिए किस तरह से विशेश है और किस तरह से चलेंजिंग है उसको एक बर planets की distribution के माध्यम से समझ लीजेगा पूरा महीना राहू जो है यह आपके पीडा के घर से निकलेंगे उसमें से तीन प्लैनेट जो है सूर्य शुक्र और बुद्ध यह फिर आपके income के घर में जाएंगे किस तरह से यह आपकी life में परिवर्तन लेके आने वाले हैं यह ध्यान से समझेगा महीने की जो शुरुवात है इसमें देखे चंद्रमा और राहू आपके अश्टम घर से निकल रहे हैं अश्टम घर जो है यह deterioration का घर है अंधकार का घर क्यों बोला जाता है मृत्यो भाव क्यों बोला जाता है क्योंकि यह किसी चीज़ के समाप्त होने के बाद नई चीज़ की शुरुवात का घर होता है तो महीने की शुरुवात में चंद्र र मान रही है ना ही बाहर आपको proper recognition मिल रही है लेकिन ये सिरफ illusion रहेगी जियो जो दिन आगे बढ़ेंगे आपकी ये गलत फहिमिया मार्क करिएगा ये गलत फहिमिया थी ये दूर होती चली जाएंगी और आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो original leadership qualities हैं दुनिया अभी भी उन का महौल रहेगा bosses के साथ नौकरीम अगर हैं तो थोड़ी सी कोई जपट हो सकती है या कोई argument हो सकता है लेकिन अगर आप अपने काम में हैं तो आपके जो suppliers हैं जिनसे main आप माल लेते हैं अपना उनसे किसी ना किसी तरह की कहा सुनी हो सकती है और अगर आप service industry में हैं तो आ पूर होती चली जाएंगे लेकिन इसके दोरान जब भी scene बनेना अपनी गलती को admit करना मत भूलिएगा किसी भी ego में मत रहिएगा कि मेरी गलती थी नहीं चीजों को let go करिए और मुद्दे को आगे मत बढ़ाईए काम को आगे बढ़ने दीजिए और यहां पे विशेश ची कर देंगे और अगर ऐसा हो गया तो यह आने वाले समय के लिए इसी महीने के लिए आपकी productivity killer बन जाएगा काम को मटा लिएगा काम को same समय पे करिएगा इस समय पे आपको अपने digestion system की भी बहुत care करनी है और अपने खान पान की आददों को भी बड़ा control करना है क्योंकि इस चीजों की care करने है इस महीने में एक और विषेश चीजों की care को करनी है अपने घर के जो senior members है एक तो उनकी health की care करिये और दूसरा अपने ये planets की जो energy है ना आपकी favor में करने वाला हुपाए है दूसरा माथे पे केसर का तिलक लगाते रहिएगा और तीसरे अगर हो सके तो एक अभिमंतरित लाल धागा अपनी right कलाई पे ज़रूर बांद के रखिएगा ये अभिमंतरित लाल धागा कैसे लाल मौली या लाल धागा घर के पुजास्थान पे रखिए 11 हनुमान चलीसा पढ़ने के बाद उस धागे को फूंक मार दीजिए और किसी family member के हाथ से उसको अपनी right कलाई पे बंदवा लीजिए पूरा महीना इसको बांद के रखिए ये आपके लिए एक सुरक्षा का बज़ बनेगा और पूरा महीना जो है ना जितनी भी planets की adversities है ये आप तक नहीं पहुंचेंगी और पूरा महीना आपके लिए बहुत ही सुगम बहुत ही बढ़िया रहेगा कन्या या नहीं वर्को भई ये महीना आपके लिए बड़ा रोचक रहने वाला है रोचक किस तरह से रहने वाला है कि महीने की शुरुवात में ही ये जो मंगल है ये अश्टम घर से गोचर करेंगे और पूरा महीना आपके आठवें घर से जुड़े रहेंगे आपके राशी से जो आठवा भाव होता है ये होता है डिके का, चीजों के सडने का भाव यहाँ पे मंगल कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि यहाँ पे मंगल जो है अलग-अलग तरह से पीडा देता है लेकिन इस बार ये जो मंगल है इसकी सीधी दृष्टी आपके धनस्तान पे जा रही है तो मंगल आपको पुष करेंगे मंगल एनरजी के कारक हैं पुष करने के कारक हैं तो मंगल आपको धन कमाने के लिए पुष करेंगे मंगल आपको अपना रुकाधन रिकवर करवाने के लिए पुश करेंगे और यही मंगल जो है ना यह आपके लिए निवेश के कुछ नई avenues खोलने जा रहे हैं यह मंगल जो है हला कि partnerships के लिए कुछ अच्छे नहीं है लेकिन यह मंगल किसी भी investment के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छे होने वाले हैं खास तोर पर वोवली investments जो land, property, real estate से जुड़ी हुई हो हाला कि आपको यहाँ पी deals अच्छी मिल जाएंगी लेकिन उन deals के lock होने में थोड़ी से दिक्कात आ सकती है को कि इसे मंगल की जो आठीवी द्रिष्टी है वो आपके third house पे बनेगी राशी से तीसरे घर में तो यह जो द्रिष्टी है न यह क्या करेगी कि deal होते होते किसी तरह का argument हो जाना किसी तरह का कोई difference आ जाना या paperwork में कोई ऐसी गड़बड आ जाना जो एकदम मौके पे आके break लगा दे यहां आपको रोक दे तो आपको इस समय पे क्या करना है कि कोई भी deal या कोई भी paperwork करना है न तो उसको पहले जान चलीजिए उसको अच्छे से पढ़ लीजिए बिलकुल भावनाओं में बहके इस समय पे किसी भी चीज़ पे आपने sign नहीं करने है क्यार मंगल से आगे बढ़ते हैं आपका ये जो किसमत का घर है न इसमें सूर्य शुक्र, बुद्ध और गुरू ट्रेवल करना है महीने के पहला हाफ जो है ये स्थिती ऐसी ही रहेगी तो इस्थिती में आपको सरकार की तरफ से कोई ना कोई अच्छी न्यूज मिल सकती है जो लोग सरकारी कामों से जुड़े हुए हैं तो उनको सरकार की तरफ से इस समय में मिलेंगी नया शुरू करना चाह रहे थे न, उनके लिए ये समय रहेगा बहुत विशेश, क्योंकि इस समय पे इनके गुरू भी उदय हो चुके होंगी, और गुरू जब उदय होंगे न, तो इनके लिए काम कारोबार में कुछ एक नई कहते हैं न, ताजी हवा का जोका, वो लेके आ स्टूडेंट्स उनके लिए अपनी पिता जी की तरफ से कुछ great news मिल सकती है, या पिता जी की तरफ से कुछ ऐसी support मिल सकती है, जिसकी आप wait पिछले काफी समय से कर रहे थे, और जो लोग ancestral property के काम में है न, या जो लोग इसी ऐसे काम में है, जो उनका पीछे कई पीडियो पूर भी कर रहे हैं, इवन परिवार में किसी न किसी तरह का argument भी बना रहे हैं, तो आपको इस चीज की care करनी है, परिवार में किसी थरह का argument न बने, या आपका धन जो है न, भावनाओं में बहके कहीं पे निवेश न करें, ये इस महिने का आपके लिए परहे से, तो चलि फूलों का हार, ये फूलों का हार, पीला, सफेद, लाल, कोई भी हो सकता है, आप अपने इस्ट को चढ़ा के आए, सरल उपाए, लेकिन ये उपाए, कुदरत की सारी अच्छी उर्जाओं को आपके साथ जोड़ने जा रहे हैं, तुला यानि लिब्रा, शुक्र की राशी है मन घबराया रहेगा, मन की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि चंदर राशी की बात कर रहे हैं, आप देखिए कि आपकी राशी से छटे में राहू का ट्रेवल, और आठ्वे से आपके राशी लौड का ट्रेवल, ये जो एंगल बन रहा है न, ये आपकी मन की शांती के लि महीने के पहले 14-15 दिना को दिखने वाली हैं, और इन जीजों को अभ्यास करके आपको सही करना है, नहीं तो आप प्लैनेट्स के ट्रैप में फस जाएंगे, क्योंकि ये जो फसेंगे न, बिना बात के उदर से मौके आ रहे हैं, लेकिन अपनी खराब मनोदशा की वज़ा से आप अपने मौकों को गवाते चले जा रहे हैं, जीओ ही, ये महीना आगे बड़ेगा, मंगल तो यहीं पर रहेंगे, लेकिन सूरज, शुक्र और बुद्ध, ये आपके किस्मत के घर में आ जाएंगे, अब आएगा असली मजा, कैसा मजा, कि इस समय पे एक दम से आपक ब्रेंड नेम, आपके गुडविल, आपकी फेम बहुत अच्छे से बढ़ने जा रही है, जो भी तुला राशी वाले, अपने काम कारोबार में कुछ बहुत बढ़िया से शुरू करना चाह रहे थे न, अब 14 या 15 जून के बाद, उनके लिए एक विशेज समय आने वाला ह क्योंकि यहां पे इनके ब्रहस्पती भी इन पे महरबान रहेंगे, इनका किसमत connection भी इन पे महरबान रहेगा, हाला कि पैसे के लिहाज से ये महीना average रहेगा, जो आ रहा है वो आता रहेगा, कुछ भी बहुत exceptional नया नहीं आएगा, लेकिन इस महीने में जो value आपके काम में add होगी न, वो आने वले समय में धन की प्रचुरता को indicate कर रही है, इस महीने में आपको अपने दामपत्य जीवन, जिसको हम आपकी ग्रहस्ती या family life कहते हैं, उसकी थोड़ी सी ज्यादा आपको care करनी है, care किस तरह से करनी है, यह मैं आपको थोड़ा से elaborate करके बता रहा हू आपको यह देखिए, यह है शनी और यह है मंगल, और यह जो भाव है, यह आपका ग्रहस्ती का शादी का भाव है, यहाँ पे मंगल का होना, आपको थोड़ा से अपने जीवन साथी के प्रती impatient तो बनाता है, और यहाँ पे शनी की दृष्टी होना, क्या करता है, कि आपकी जो ग्रहस्ती है न, उसमें थोड़ी उदासींता आएगी, थोड़ी detachment सी आएगी, थोड़ा सा रूखा बना जाएगा, जो आपके मन को भी प्रताडित करता रहेगा, आपकी productivity को भी प्रताडित करेगा, इसलिए अभ्यास करके थोड़ा सा अपने जीवन में आपको रंग भरना होगा, उपाई क्या करें, जिसे के negative चीज़ें न आएं और positive चीज़ें आती चली जाएं, गाए को गुड़ खेलाईए हर शुकरवार, इस महीने में जितने शुकरवार आएंगे न, गाए को गुड़ खेलाते रहे, और विशेश तोर पे आपने शनीवार वाले दि तो इसकी वज़ाय से एक तो थोड़ी सी patience की कमी बनी रहेगी, और आपके जितने भी आपके competitors हैं या आपसे जलने वाले लोग हैं, ये आपके रास्ते में पूरा महीना ही अर्चने डालते रहेंगे, हाला कि वो इसमें कामया भी ज्यादा नहीं हो पाएंगे, लेकिन ये उनका अर्चने डालना है आपके peace of mind को दो disturb हर हालत में करके रखेगा, इस समय पे आप देखे बुद्ध, गुरु, शुक्र और सूर्य, ये आपके सब्तम भाव से विचरन कर रहे हैं, और ये जो भाव है इस समय पे सबसे बढ़िया बात क्या आ रही है, वो ये कि आप अ महिनी में आपका एक attribute बनेगा चोटी चोटी बात पे उल्टा सुल्टा बोल देना, या खाने पीने के समय पे लड़ाई करना, या खाने पीने की चीजों में नुक्स निकालना, अगर ऐसा हुआ, तो ये आपके धन का दुश्मन बनेगा इस चीज को आपने याद रखना ह यानि खाने पीने के समय पे अपने react नहीं करना है और जो भी मिले उसको खाना और उसको appreciate करना जो है आपका एक attribute इस महिने में होना चाहिए, हाला कि जुन के मध्य में, जुन के second half में शुक्र, सूर्य और बुद्ध, ये जो हैं आपके अश्टम भाव से विचरन करेंगे, इस समय पे थोड़ा सा आपको ज्यादा reserve होके चलना है, इस समय पे आपको कहीं नया निवेश नहीं करना है, अगर कोई property लेने का भी योजना बना रहे है तो उसको जुन के first half में रखिए, इस समय पे यानि जुन के second half में आपके लिए कुछ बड़ी investment करना भी मना रहेगा इस समय पे आपके लिए एक बहुत अच्छी advice है कि आपको थोड़ी meditation रोज करनी चाहिए, आपको social media या online जाना कम से कम कर देना चाहिए, अपने भीतर यानि अध्यात्म में जाना चाहिए, या थोड़ा सा blank रहने की कोशिश करनी चाहिए, ये किया गया जो है आपको ना के विचार मन में चलते रहेंगे, और जो वेपारी लोग है ना, उनको ऐसा लगेगा कि वेपार में एकदम से तेजी से मन दे आ रहे हैं, जिसकी वज़ा से मन थोड़ा सा परेशान रह सकता है, हेल्थ की बात करें तो घुटने या घुटनों से नीचे की कोई ना कोई ऐसी ट्रबल आ सकती है, जो आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल पैदा करें, इवन जो लोग जो नीद प्रॉपर नहीं ले पारे हैं ना, वरश्चिक वाले, उनको सरदर्द की प्रॉबलम या सारा दिन, किसी ना किसी तरह से शेरीर का लो रहना ऐसी दिक्कत भी दिख सकती है इस महीने में आपको अपने घर के सीनियर मेंबर्स की हेल्थ की भी केर करनी है, और अपने जीवन साती की भी हेल्थ की बहुत केर करनी है, उनको लाइफस्टाइल से समबंदित कोई ना को ऐसी दिक्कत आ सकती है, जो आपके लिए परिशानी का सबब बन जाए, क्या उपा शिव मंदिर में जाना है, और वहाँ पे आपने क्या करना है, काले तिल जो है कच्चे दूद में डालके हर मंडे अरपन करके आने है, जून के पूरे के पूरे मंडे, केवल इतना भर जो उपाए है ना, यह पूरे महीने को आपके लिए एक बड़ा स्मूथ महीना भी बन और गुरू जो है, आपकी राशी से चटे भाव में पूरा महीना विचरन करेंगे, यह तो पूरा साली करेंगे, लेकिन आपके लिए यह महीना कैसा है, अभी तो इस बात की चर्चा हो रही है, तो इसमेने इस गुरू के साथ बुद्ध भी हैं, शुक्र भी हैं, सूरे भ हो सकते हैं, और यह जो आर्गुमेंट है, महीने के पहले हाफ में बहुत ज्यादा हो सकते हैं, यह आर्गुमेंट आपके फैमिली लाइफ में अपने जीवन साथ ही है, यह आपने बच्चों से भी हो सकते हैं, और वर्क प्लेस पे तो क्या ही कहने, वर्क प्लेस पे आपक कोशिश करते जाएंगे उतना ही प्राब्लम में और ज्यादा फस्ते चले जाएंगे आपके साबित करने से कोई भी चीज इस महीने में सौट नहीं होने वाली है और विशेश तोर पे क्या है राहू जो है आपके फोर्थ हाउस में यहाँ पे इस समय आपको ट्रिगर करेंग कि काम में कुछ बड़ा परिवर्तन लेका आजाये कुछ नया काम किया जाये कौольш नया एड किया जाय या कुछ ऐसी टूरिंग या कुछ ऐसी सरकल बढ़ाया जाये जो आपके काम में add हो लेकिन ये illusion रहेगी इसको करने से पहले किसी expert से सलाह जुरूर ले लीजेगा इस समय पे जो शनी है ना ये third house से travel कर रहे हैं तो ये जो शनी है ये बाकी जो ग्रहों के साथ इनका combination बन रहा है ना ये combination क्या कह रहा है कि आपको इस महीने में liquidity जो होती है ना cash की उसकी बहुत care करने की जरूरत है एक point ऐसा आएगा कि आपको लगेगा कि liquid cash आपके पास नहीं है जिसकी वज़ा से मन में tension हो रही है तो overall इस महीने का जो second half है पहले half के बजाए आपके लिए थोड़ा बेहतर हैगा क्योंकि उसमें ये जो शुक्र बुद और सूरे है ये आपके सब्तम्भाव से travel करना शुरू हो जाएंगे तो इस वज़ा से जो आपको अपने आसपा से stress मिल रहा था वो मिलना कम हो जाएगा और आपको अपने काम कारोबार में बेहतरी के लिए या अपने धन को realize करने के लिए कई नए साधन कई नए रास्ते मिलने शुरू हो जाएंगे तो इस महीने में क्या उपाय किया जाए जिससे के सारा महीना आपके लिए सुगम रहे एक तो हर अभीवार को थोड़ा सा गुड शिवलिंग पे चढ़ाते रहे और दूसरे नंबर पे आपने क्या करना है कि जो जो है पानी में या दूद में राद बर बिगो के जब सुबह नर्म हो जाएं पक्षियों को डालना शुरू करिए सबता हमें एक दिन करिए सारा के सारा महीना करिए ये आपके अपनी इच्छा पे नर्वर करता है और तीसरे हर शनिवार को पीपल के पेड को जल जरूर चढ़ाई और हनुमा चली सा पढ़ते रहिए ये जो उपाएं है ना आपके लिए पूरे महीने को आपकी फेवर में करने के लिए जबरदस उपाएं है मकर याने कैप्रिकॉन भई महीने की शुरूरात आपके लिए बड़ी धांसू बड़ी जबरदस होने वाली है क्यों क्योंकि एक गुड़ न्यूज आपकी वेट कर रही है पंचम भाव में ये जो चार प्लैनेट हैं ये आपके लिए इस महीने की शुरूरात में एक नहीं एक से ज़्यादा गुड़ न्यूज लेके आएंगे किस तरह से एक तो आपकी नेम फिम प्रॉमिनेंस बहुत बढ़ने जा रही है आपको कुदरत की तरह से कुछ ऐसे मौके मिलेंगे जिन मौकों की तलाश आपको बहुत देर से थी लेकिन स्टोरी इतने सिंपल नहीं है इस महीने में पूरा महीना मंगल जो है चतुरत भाव में रहेंगे ये मंगल के लिए कोई भी अच्छी पोजीशन नहीं है फोर्थ हाउसे हैं तो ये जो कॉंबिनेशन है ना ये आपको थोड़ी लौड परस्नलिटी बना सकता है हला कि जो लोग पॉलिटिक्स में है न मकर वाले उनके लिए तो गोल्डन मन्थ बने गाई ये और जो लोग किसी भी तरह से लीडर्शिप क्वालिटी रखते हैं तो उनके लिए गोल्डन से भी उपर का महीना रहने वाला है ये लेकिन यहां पे आपको साइड इफेक्ट क्या होगा कि आप बहुत ज्यादा कटू बोलने वाले बन सकते हैं बहुत ज्यादा चेड़ चेड़े बन सकते हैं जिसकी वज़ा से आसपास के लोग थोड़ा सा आपसे डिस्टेंस रखना शुरू हो जाएं महीना जब आदा बीत जाएगा ना तब आपके बुद्ध, शुक्र और सूर्य आपके चटे भाव से गोचर करेंगे तो ये जो सीन रहेगा ये आपके विरोधियों के एक्टिव होने का समय रहेगा आपके घर के अंदर किसी ना किसी तरह के आपसी विवाद का समय रहेगा विशेश तोर पे उन लोगों के लिए जिनका ancestral property का यानि जद्धी जायदाद का किसी ना किसी तरह का कोई भी विवाद चल रहा है था ना उनके लिए ये समय जो है बहुत जादा careful रहने का समय बन जाएगा तो इस महीने में सब चीजें सही रहें उसके लिए आपको क्या करना है एक तो माथे पे आपको केसर का तिलक डेली लगाते रहना है दूसरे नंबर पे आपने क्या करना है आपने कपूर जो है कपूर का एक दिया जलाना है आपने हर सौमवार रात को शिव मंदिर में जाके स इसरे नंबर पर एक विशेश उपाय है आपने एक disposable में क्विटोरी में मिश्री भरनी है कौन से धागे वाली मिश्री और इसको आपने रख के आना है किसी भी मंदिर में अपने East के चर्णों में शुक्रवार वाले दिन और इसको महीने के सारे शुक्रवार जितने भी आएंगे न ये उपाय करिएगा ये सरल उपाय हैं लेकिन ये उपाय इस महीने में जो भी negativity है न उसको आप तक पहुंचने नहीं देंगे और जितनी positivity है ये रखेंगे आपकी favor में कुम्ब यानि Aquarius ये महीना आपके लिए mix result लेके आने वाला है mix में अच्छे result कौन से हैं महीने के शुरुवात में देखिए Guru महराज जो हैं आपके fourth house से travel कर रहे हैं राशी से और साथ में company कौन दे रहे हैं बुद्ध, शुक्र और सूरे तो ये जो combination है न ये combination आप लोगों के लिए तीन तरह के benefit लेके आ रहे हैं अगर कोई property लेने की योजना बना रहे थे वो बनेगी घर में अच्छा वाहन आ सकता है घर के अंदर कोई mangal कार्य हो सकता है या family के साथ कुछ अच्छी vacation भी plan हो सकती है यहाँ पे दिक्कत एक जगा पे आएगी दिक्कत आएगी आपके जो राहू है न वो आपके धनस्तान से गोचर कर रहे हैं और राहू का धनस्तान से चलना और mangal का third house में आना ये combination ऐसा बनता है जिसमें भावनाओं में बहके अपना पैसा किसी को देना पैसा किसी ऐसी जगा पे इन्वेस्ट कर देना जहां से आपको जल्दी लाब की कोई ना कोई आशा हो और बाद में वो पैसा आपका आटक जाए या धन का लॉस अलग-अलग कारणों से जल्दी-जल्दी करवा लेना यह जो चीज है ना इस महीने में आपके लिए प्रामिनेंटली दिख रही है क्योंकि राहू भी पूरा महीना धनस्तन पे रहेंगे और मंगल भी पूरा महीना जो है यह थर्ड़ा उसमें रहेंगे और इसका एक का आपको और भी इफेक्ट देखने को मिलेगा कि किसी भी काम में आ तो बड़ी एनरजी से जाएंगे लेकिन बाद में उस काम को मेंटेन करने है चलाते रहने में आपको दिक्कत आ जाएगी आपके विचार भी बदलते रहेंगे कभी कोई प्लैन बना लिया फिर कोभी कोई प्लैन बना लिया आज आप जिम चले गए परसो आपने जिम की मेंबर्शिप कैंसल करवा दी आज आपने सेर करनी शुरू की परसो भूल गए इस तरह का जो वेवरिंग एटिट्यूड है यह पूरा महीना आपका बना रहेगा महीने के सेकंड हाफ में जब शुक्र सूर्य और बुद्ध आपके फिफ्ट हाउस में आएंगे तो कुछ चीज़ें हील होने शुरू होंगी कुछ आप लाइफ को डिसिप्लेन में लेके आएंगे कुछ लोग भी आपको एड्मायर करेंगे फैमली के लेवल पे भी कई चीज़ें आपकी सौर्ट होंगी रुका हुआ पैसा भी आएगा लेकिन डिजेशन सिस्टम की गड़बर तब शुरू हो जाएगी तब आपको लगेगा खाया पिया पच नहीं रहा है याँ आपका कुछ भी खाने का दिल नहीं कर रहा है जिसको कहते हैं शिरीर में गर्मी सी आ जाना ऐसी चीज़ आ सकती है तो आपको इस चीज़ की भी केर करनी होगी विशेश तोर पे आप इस समय पे कोई भी ऐसा स्ट्रेच वर्क मत करियागा जिससे शरीर में किसी न किसी तरह का कोई पेन शुरू हो जाए क्योंकि अगर वो पेन शुरू हो गई वो थोड़े लंबे समय तक चल सकती है इस समय पे आपको सबसे ज्यादा जीज़ की केर करनी हो है अपने पैसे को थोड़ा सा समहाल के रखिए पैसे की केर करना जो है न इस महिने में आपके लिए एक एडवाईज है एक मंत्र है क्या उपाय किया जाए जिससे सारा महिना आपके लिए अच्छा रहे एक तो भी लाल चंदन का तिलक अपने माथे पे पूरा महिना लगाते रही है दूसरे नंबर पे आपने क्या करना है आपने कुछ बताशे अपने सर से साथ बार एंटी क्लॉकवाईज घुमाईए उनको क्रश करके शनी बार वाले दिन पीपल के बेड के नीचे स्प्रेड करके आईए ये जो उपाय है आपके लिए इस महिने में बहुत अच्छी उर जाएं आपके साथ जोड़ेगा और तीसरे नंबर पे एक विशेश उपाय है आपके लिए वो है कि आपको एक नारियल इस महिने में जितने भी शनी बार आएंगे ना एक नारियल जटा नारियल आपको शनी मंदिर में शनी महाराज के चड़नों में रखके प्रार्थना करके वापिस आना है और नीड नॉट टू से अपने हनुमान चली सा जो है आसन लगा के रोज बैठना है और रोज पढ़ना ही पढ़ना है यह जो उपाय है ना इस महिने की negativity को रोकेंगे और इस महिने को आपके लिए बहुत ही comfortable बहुत ही बढ़िया बनाएंगे मीन यानि पाइसेज बही जबरदस महिना है आपके लिए यह जो महिना है ना इसमें महिने की शुरुआत में देखे मंगल आपके धनस्तान पे आ गए आपके जो एफर्स का स्थान है वहाँ बुद्ध, गुरु, शुक्र और सूरे ट्रेवल कर रहे हैं और आपके जो शनी है वो 12 अउसे ट्रेवल कर रहे हैं तो गुड नियूज इसमें क्या है कि मंगल की वज़ाए से रुका हुआ धन आएगा, मंगल की वज़ाए से पैसे के फायदे होंगे और मंगल की वज़ाए से ही आपके अंदर एक नई उर्जा भरेगी जो आपको कुछ नया करने के लिए प्रिरिद भी करेगी इस महीने में कोई ऐसा डॉकुमेंट या पेपर वर्क या कोई डील लॉक हो सकती है जो आने वले समय में आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहे घर में कोई नया वाहन भी आ सकता है और इस महीने में आप कोई ऐसा इंवेस्टमेंट कर सकते हैं जो लॉक टर्म के लिए लेकिन एक मीडियम टर्म के लिए आपके लिए अच्छा रहेगा इस महिने में आपका लगातर मन करेगा कि Shares या किसी भी Short Term के लिए इन्वेस्ट कर दें जिससे आपको फाइदा हो लेकिन वो एक Illusion होगी तो आपको Shares बजार में अगर डील करना है न या तो थोड़े Long Term के लिए करिए या किसी विशेशग्य की सलाह के बाद करिए या चीजों को पूरा सीखने के बाद ही उसमें हाट डालिए नहीं तो हाथ जलने की अशंका बनी रहेगी क्योंकि आपका महिने की जो शुरुआत है न वो चंदरा राहू आपकी राशी से हो रही है तो इसलिए ये बहुत संभाबना बनेगी कि थोड़ा सा इंपल्सिव सा बिहेवियर आपका बना रहेगा जो आपके लिए फाइदे का सौधा नहीं रहेगा सारी चीज़ें आपके फिवर में हो उसके लिए नमबर बन पे खाने पिने में डिसिप्लिन रखिएगा क्योंकि मंगल जो आपके सेकिंड हाउस में है न ये एक तरफ तो वानी को थोड़ा सा लूड करेंगे खराब करेंगे आपकी जो इटिंग हैबिट्स है न उसमें भी वड़ा उतार चड़ाव लेकि आएंगे चलिए उपाई की बात करते हैं आपने सबसे पहले तो अवारा कुत्तों को कुछ न कुछ खाने पिने का समान जो है पूरा महीना देते रहे नमबर दो पे आपने क्या करना है कि इस महीने के जितने बंगलवार हैं आप कुछ ना कुछ मीठा हनुमान जी को चड़ा के लोगों में बांटिए और तीसरे नमबर पे एक विशेश उपाई है आपके लिए कि आपने शुकरवार वाली रात को काले चने या उड़त की दाल रात को बिगोनी है और शनिवार को उनको पक्षियों को किसी तरीके से डाल दीजिए ये जो उपाई हैं ये पूरा महीना आपके लिए उरजाओं को आपके साथ भी जोडेंगे और पूरे महीने को आपके लिए वंडरफुल जबरदस भी बनाएंगे तो दोस्तों ये था जून महीने का आपकी चंदर राशी के अनुसार राशी फल मैं आशा करता हूँ इससे लाब लेके आप अपने आने वाले महीने को फिर आने वाले जीवन को बहुत ही बढ़िया बना पाएंगे तो चलिए आज का वीडियो ये तक बहुत जल्द मिलते हैं नई टॉपिक नई विशे के साथ अपना खूब ध्यान रखेगा नमस्ते